दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि मध्य प्रदेश कॉलेज के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं वर्ष 2023-24 के लिए। एमपी में आप जिस भी कोर्स के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं ई प्रवेश के थ्रू आप यहां पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और यूजी कोर्सेस हो, चाहे फिर पीजी कोर्सेस हो या फिर एलएलबी हो, किसी भी कोर्स के लिए आप ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं कि इसके जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट है यहाँ पर तेरह जून रखी गई है। इसके पहले ही आपको इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर देना है। इसकी चॉइस फिलिंग यहाँ पर जो भी आप कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उसका सिलेक्शन यहाँ पर आपको कर लेना है। और मैं आपको बता दूं कि ई प्रवेश का जो एडमिशन फॉर्म है वो पूरी तरह से ऑनलाइन ही होता है। आप खुद ही इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है एडमिशन के लिए, कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, अगर आप बोलेंगे तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो लेकर आ जाऊंगा। फिलहाल यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसका जो ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म है यहाँ पर काफी सारी लोगों को प्रॉब्लम जा रही है, खास करके यहाँ पर दो प्रॉब्लम जा रही है जिसपे लोगों को काफी डाउट है कि यहाँ पर क्या फिल करना है और कैसे फिल करना है। तो यहाँ पर जब इसका एडमिशन फॉर्म फिल करते हैं epravesh mponline के माध्यम से, तो यहाँ पर देखिए आप चाहे यूजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर पीजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पर जब आप थर्ड स्टेज में आते हैं रिजर्वेशन एंड वेटेज में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे दो चीजें मांगी जा रही हैं। सबसे पहले scholarship id या फिर एमपी टास्क प्रोफाइल आईडी, और यहाँ पर सेकेंड है abc id यानी कि एकेडमिक बैंक अकाउंट आईडी। तो यहाँ पर आपको क्या फिल करना है और दोनों ही यहाँ पर जो फील्ड है आपको फिल करना कंपलसरी है। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर देखिए अगर आप यूजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपसे scholarship id या फिर एमपी टास्क आईडी मांग रहा है। तो अगर आपने ट्वेल्थ के पहले स्कॉलरशिप ली हुई है तो आपका एमपी टास्क प्रोफाइल क्रिएट होगा, हितग्राही प्रोफाइल जिसे हम बोलते हैं। तो वो प्रोफाइल अगर आपका बना हुआ है तो आपको स्कूल से मिल जाएगा। अगर आप पीजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने यूजी में यानी कि ग्रेजुएशन कोर्स में स्कॉलरशिप ली होगी, तो वहां पर भी आपको एमपी टास्क की प्रोफाइल आपने बनाई होगी जिससे आपने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था। अगर आपके पास नहीं है तो आप एमपी टास्क का प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं, वहां से आपको एक आईडी मिल जाएगा और वही आईडी सिंपली यहाँ पर आपको फिल करना है। अगर आप जनरल कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पर ये फिल करना आपको कंपलसरी नहीं है, तो यहाँ पर आप नॉट एप्लीकेबल भी लिख सकते हैं। उसके अलावा मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि अगर आप ओबीसी, एसटी, एससी से हैं तो यहाँ पर आप अपना एमपी टास्क प्रोफाइल क्रिएट करके उसकी जो प्रोफाइल आईडी होगी जो कि पीआर से स्टार्ट होती है वो यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। तो ये तो हो गया पहला सवाल। अब दूसरा यहाँ पर आपसे पूछ रहा है एकेडमिक बैंक अकाउंट आईडी यानी कि abc ID. तो अब ये क्या होता है मैं आपको बता दूं कि देखिए यहाँ पर आपको एक abc ID क्रिएट करना है, सभी के लिए कंपलसरी है, बिना इसके आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। तो ये क्या होता है academic bank account ID, ABC ID क्या होता है, कैसे इसको क्रिएट करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए आपको गूगल में आ जाना है और यहाँ पर आपको सिंपली सर्च कर देना है abc ID. तो यहाँ पर देखिए आपके सामने सबसे पहली लिंक आएगी एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, तो यही है abc ID. इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और यहाँ पर कैसे आपको abc ID क्रिएट करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा।
जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसकी Website पर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर देखिए राइट हैंड साइड ऊपर my account का एक ऑप्शन आपको दिख रहा है। सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है, जहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, स्टूडेंट और यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। Then आपके सामने साइन इन का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर क्योंकि आपका abc id अभी क्रिएट नहीं है तो सबसे पहले अपना abc id आप क्रिएट करेंगे। एक नया abc id create करने के लिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा new user sign up for मेरी पहचान। मेरी पहचान पोर्टल है, सिंपली इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना जो abc id है वो क्रिएट कर लेना है। abc id create करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर देना होगा जिस पर आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो मोबाइल नंबर यहाँ पर आप डालेंगे, उसके बाद जनरेट ओटीपी का आपको एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके नंबर पर जो ओटीपी सेंड किया गया है वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालकर वेरीफाई ओटीपी का जो बटन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। जिसके बाद यहाँ पर देखिए आपका जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पर सिंपली आपको अपना फुल नेम डाल देना है, जो भी आपका नाम मार्कशीट में लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालना है, then gender select करना है और यहाँ पर आपको एक यूजर नेम क्रिएट करना है। तो यूजर नेम आप यहाँ पर कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि अपना नाम डाल सकते हैं और यहाँ पर कुछ डिजिट आप ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको छह अंकों का एक पासवर्ड क्रिएट करना है, जिसमें केवल यहाँ पर न्यूमेरिक होना चाहिए, मतलब आप यहाँ पर कोई भी नंबर ले सकते हैं छह अंकों का। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छह मैंने आपको यहाँ पर बताया, उसको यहाँ पर आपको कंफर्म करना है। Then यहाँ पर नीचे आपको कंसेंट पर टिक करना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई का बटन दिख जाएगा, तो आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपसे आपका आधार कार्ड नंबर पूछेगा, तो आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। Then यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद एक बार फिर से आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और इस बार जो ओटीपी सेंड किया जाएगा वो आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड नंबर पर सेंड किया जाएगा। तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालकर सिंपली इसको आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद अगले पेज में आपसे बोलेगा I am a student at university skill college या फिर अदर्स। तो यहाँ पर आपको अदर्स का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और नीचे यहाँ पर आप चाहें तो अपने कॉलेज का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर फाइनल आपको नीचे जो सबमिट का बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और बस सबमिट करते ही आपके सामने इस तरह से देखिए यहाँ पर सक्सेसफुल का मैसेज आएगा, एबीसी स्टूडेंट अकाउंट क्रिएटेड। तो अब यहाँ पर देखिए your ABC ID is nine five three dash, इस तरह से आपको यहाँ पर एक आईडी शो की जा रही है और यही है आपकी abc ID। इसी को आपको जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था एकेडमिक बैंक अकाउंट आईडी आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपको यही वाली आईडी डालना है जो कि आपको डिस्प्ले कर रहा है। तो आप चाहें तो इसका एक प्रिंट आउट ले सकते हैं, इसकी फोटो क्लिक कर सकते हैं या फिर आप इसे कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यही है आपका एकेडमिक बैंक अकाउंट आईडी। तो यहाँ पर ये मेजर प्रॉब्लम थी इसका एप्लीकेशन करने में, तो मैंने आपको यहाँ पर ये क्लियर कर दिया है कि abc ID क्या है और उसको कैसे क्रिएट करना है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। उसके अलावा दोस्तों अगर आप यूजी पीजी कोर्सेज के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन या फिर काउंसलिंग की प्रोसेस पर वीडियो देखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर abc ID का जो कंफ्यूजन था वो मैंने क्लियर कर दिया। abc ID आपको कैसे क्रिएट करना है समझ में आ गया होगा। और वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा सभी स्टूडेंट तक शेयर करें ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके और वो भी अपनी abc id काफी आसानी से क्रिएट कर सकें। और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा।